कि नौश्कार दोस्तों आज हम अपने लग्की नंबर के बारे में जानेंगे जिस अंक को आप लोट्री होर्स रिस शेर मार्कट या अन्यों अलग अलग स्थानों पर यूज कर सकते हैं मैं यहां एक बात क्लेर कर दूँ कि मेरा मकसद जूए सटे या और किसी भी इलिगल एक्टिविटी को बढ़ावा देना नहीं है लोट्री, होर्स रिस और शेर मार्कट को सरकार ने मान्याता दी है तो चले शुरू करते हैं सबसे पहले अपनी डेट व बर्थ लिखिए जैसे उदार्न के रूप में चार्ट पर लिखी है 12, 4, 2015 12 को जोड़ें तो हुआ 1, 2, 3 और टोटल डियोवी को जोड़ा तो हुआ 1, 2, 4, 2, 0, 1, 5 तो इसका जोड़ हुआ 15 1, 5, तो हुआ 6 सबसे पहले जो लखी नमबर होता है वो होता है हमारी डेट व बर्थ का यानि के मूलांक और दूसरा बागय अंक और सबसे लखी नमबर जो डेट व बर्थ में चुपा हुआ होता है वो होता है मूलांक और बागय अंक को मल्टिपलाई करना जैसे तीन और शे हुआ अठारा एक और आठ नौ तो ये हुआ आपका लकी नंबर अब ये देखना है कि नौ नंबर आंक आपके मुलांक या भागय आंक का मित्र आंक है के नहीं अगर दोनों का मित्र है तो ये आपके लिए सबसी लकी नंबर है दोनों मैंसे एक का मित्र अंक होना चाहिए तो पहला लगी नमबर मुलांक, दूसरा भागयों अंक, तीसरा दोनों को मल्टिपलाई करके जो आता है अब ये कैसे पता चले कि कौन से अंक का कौन सा अंक मित्र है तो चलिए दोस्तों, ये चार्ट जो आप देख रहे हैं, जैसे एक नमबर सोर्यों, इसका मित्र अंक है दो, नो, तीन दो नमबर चंद्रमा, इसका मित्र अंक है एक, नो, तीन तीन नमबर गुरू, इसके है एक, नो चार नमबर राहु, इसके है छे, आठ पांच नमबर बुद्ध इसके मित्र अंक हैं 2, 6, 8 छे नमबर सुकर इसके हैं 4, 5, 7, 8 साथ नमबर केतु इसके हैं 9, 6 आठ नमबर शनी इसके हैं 6, 4, 7 नौ नमबर मंगल 1, 3, 7 यहां एक उधारन देखिए मान लिजिए आपका मुलांक 2 है और भागे आंक 4, तो मल्टिपलाई करके हुआ 8 तो यह शनी का आंक हुआ तो चार्ट में देखें कि क्या यह आपके मुलांक या भागे आंक का मित्र है अगर है तो यह सबसे लग्की नमबर है तो इन लग्की नमबरों को आप अपनी हिसाब से यूज कर सकते हैं